लोग अभी दंगल की छोटी बबिता यानी सुहानी भटनागर की मौत से उभर भी नहीं पाये थे कि अब रितुराज सिंग के निधन ने सब का दिल दहला दिया है फिल्म और टीवी इंडस्ट्री के मशूर एक्टर रितुराज सिंग का 60 साल की उम्र में काडियक अरिज से निधन हो गया रितुराज सिंग फिलहाल टीवी शो अनुपमा में नजर आ रहे थे और उन्होंने बदरीनात की दुलहनिया में वरुन धवन के पिता का रोल भी किया था बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि रितुराज सिंग शारुक खान के बिस फ्रिंड थे दोनों स्ट्रगल के दिनों से ही साथ ही थी और साथ में खूब थीटर भी किया था रितुराज सिंग हमेशा कहते थे कि वह जब कभी भी मुसीबत में होंगे तो शारुक खान ही सबसे पहले उनके पास आएंगे रितुराज सिंग और शारुक खान ने बैरी जॉन के एक्टिंग स्टूडियो में शुरुआत की थी दोनों को एक्टिंग का चसका था, हीरो बनना चाहते थे तो इसलिए थीटर से शुरुआत की दोनों बैरी जॉन के थीटर ग्रूप टैग यानी थीटर एक्शन ग्रूप का हिस्सा थे दिल्ली में रहने के दोरान रितुराज सिंग और शारुक खान की दोस्ती काफी गहरी हो गए थी रितुराज और शारुक की उम्र में सिर्फ एक साल का फासला था रितुराज बैरी जॉन के थीटर ग्रूप में एक ग्यारा साल से जुड़े थे लेकिन शारूख खान उनके 5 साल बाद थीटर से जुड़े इसके बाब जूद दोनों की पक्की दोस्ती हो गई थी रितुराज सिंग ने शारूख खान के 50 वे बद्धे पर इंजन एक्सप्रेस से बात की और कई किससे शेयर किये थे रितुराज ने बताया था कि वह और शारूख एकदम चड़ी बड़ी यार थी दोनों एक दूसरे के कपड़े भी पहन लेती थे जब भी वक्त मिलता तो शारूख और रितुराज सिंग साथ में वक्त गुजारते शारूख कई बार रितुराज को अपने वैनिटी वैन में बुला लेते और साथ में सिगरेट पीते थे थेटर के बाद जहां शारूख बड़े स्टार बन गए वही रितुराज सिंग स्ट्रॉगल करते रहे गे लेकिन उनके अंदर कभी भी जलन की भावना नहीं आई रितुराज को यह देखकर बहुत खुशी होती थी कि शारूख जब भी उनसे मिलते हैं तो वही पुराने दोस्त की तरह मिलते हैं यही नहीं वह अपने बाकी दोस्तों से भी रितुराज सिंग को यही कहकर मिलवाते हैं कि वह उनका सबसे पुराना दोस्त है रितुराज सिंग शारुखान की मा के भी बहुत करीब थे वह अकसर एक्टर के घर जाते और उनकी मा उन्हें लजीज खाना खिलाती थी रितुराज हर इस्तिती में शारुखान के साथ खड़े रहे जब शारुख की मा का इंतकाल हुआ तो एक्टर बुरी तरह तूट गये थे पर रितुराज उन्हें होसला देने के लिए खड़े रहे रितुराज ने बताया था कि थेटर की दिनों में जब शारुख गौरी को डेट कर रहे थे तो वह उन्हें चिड़ाते थे वह उनसे कहते थे कि कॉलेज की खूबसूरत लड़ियों को घर ड्रॉप क्यों नहीं करते इस पर शारुख चिड़ जाते और कहते कि तूप पागल है मैं सिर्फ गौरी से प्यार करता हूँ रितुराज के मुताबिक शारुख जब थेटर कर रहे थे तो गौरी उनकी जिंदी का हिस्सा थी शारुख और रितुराज भले ही अक्सर नहीं मिल पाते थे पर वह कहते थे कि मैं अगर कभी मुसीबत में हुआ तो शारुख ही सबसे पहले दोड़ कर मेरे पास आएगा और अब रितुराज इस दुनिया से चले गए उनके अचानक निधन से दो शारुख को वाकई तगड़ा जटका लगा होगा